फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में सीखने वाले हैं time and related time and work से रिलेटेड क्वेश्चंस को, ये कैसे किया जाता है। ये एग्जाम्स में, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में बहुत आते हैं, तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर ध्यान से देखिएगा, इसकी आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है आगे किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, ठीक है ना। और बहुत ही छोटा सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, जो भी क्वेश्चन करेंगे तब हम आपको बताएंगे। फिलहाल तो जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ओके, तो ज़्यादा बात ना करते हुए अभी हम शुरू कर देते हैं। एक्सरसाइज 11.3 का क्वेश्चन नंबर 1 है, if A take 30 days, किसी काम को करने के लिए ए को 30 डेज लगते हैं, बी को 20 डेज लगते हैं उसी काम को करने में। अगर दोनों साथ साथ Work करेंगे तो वो काम कितने दिन में फिनिश हो जाएगा। तो उसके लिए सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, ए का वन डे Work निकालेंगे, बी का वन डे Work निकालेंगे और दोनों का वन डे Work निकालेंगे, then वो काम कब ख़त्म करेंगे वो निकालेंगे। यानी ए का वन डे Work ए किसी काम को कितने दिन में करता है, 30 डेज में करता है, तो एक दिन में उस काम को कितना हिस्सा करेगा, वन अपॉन थर्टी करेगा, ठीक है ना। इसी तरह से बी किसी काम को करता है 20 डे में, तो बी का वन डे का Work वन अपॉन ट्वेंटी हो जाएगा, है ना, बिल्कुल सिंपल। और ए और बी दोनों का एक दिन का काम कितना होगा, ए ने काम करा इतना, बी ने काम करा इतना, तो दोनों ने कितना काम किया मिला के, तो दोनों को क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे, one upon thirty plus one upon twenty, ये आया एल सी एम 60, ये 2 और यहाँ पर 23 जा 60 होता है, यहाँ पे 3 लिख देंगे, 2 और 3 फाइव अपॉन सिक्सटी, एक काटेंगे वन जा और 12 जा, ठीक है ना, आ गया वन अपॉन ट्वेल्व। जब ए और बी दोनों का वन डे का Work है वन अपॉन ट्वेल्व, तो दोनों काम कितने दिनों में ख़त्म करेंगे, तो वन डे निकालने के लिए हम यहाँ रेसिप्रोकल करते थे ये, है ना। अब Work वन डे का निकल गया है, फुल time कब तक ख़त्म होगा वो निकालना है, तो इस नंबर का रेसिप्रोकल करना है, वन अपॉन ट्वेल्व का रेसिप्रोकल कितना हो जाएगा, ट्वेल्व अपॉन वन, यानी कि 12 डेज, ठीक है ना। इस तरह से क्वेश्चन को करते हैं, वन डे Work निकाल के उसका रेसिप्रोकल कर देंगे तो पता चल जाएगा काम कितने दिनों में ख़त्म होने जा रहा है। इसी तरह से यहाँ पर A can do a piece of work in 12 days, A किसी काम को 12 डेज में करता है, बी इसी काम को 15 डेज में करता है, और ए बी सी तीनों उसी काम को 5 डेज में करते हैं, तो सी अकेला वो काम कितने दिन में ख़त्म करेगा ये निकालना है। तो यहाँ का ए का वन डे Work निकालेंगे, फिर बी का वन डे Work निकालेंगे, फिर ए बी सी तीनों का वन डे Work निकालेंगे, उसके बाद सी का वन डे Work निकालेंगे, फिर निकालेंगे सी उस काम को कितने दिनों में ख़त्म कर रहा है।
ए का वन डे work कितना हो जाएगा, ए ट्वेल्व डेज में काम खत्म कर रहा है, it means one upon twelve work कर पाएगा वो। बी का वन डे work कितना हो जाएगा, बी किसी work को फिफ्टीन डेज में खत्म करता है, यानी वन डे का उसका work हो जाएगा वन अपॉन फिफ्टीन। और ए बी सी तीनों का एक दिन का काम निकालना है, ए बी सी तीनों एक काम खत्म करते हैं फाइव डेज में, तो ए बी सी का एक दिन का काम कितना हो जाएगा, वन अपॉन फाइव। अब देखो यहाँ इसमें ए बी सी तीनों का काम शामिल है, ठीक है ना, सी का अकेले का पूछा है, तो इसमें से हमें क्या करना है, ए और बी दोनों को हटाना पड़ेगा, यानी कि ए और बी के दोनों का एक दिन का काम को माइनस करना पड़ेगा, ठीक है ना, यानी कि वन अपॉन फाइव में से माइनस करना पड़ेगा वन अपॉन ट्वेल्व और वन अपॉन फिफ्टीन, इन दोनों का work, ठीक है ना। तो ये कितना हो जाएगा, करेंगे कैलकुलेशन इसकी, ये हुआ one upon five minus, bracket में ही सॉल्व करेंगे पहले हम, ट्वेल्व और फिफ्टीन का एलसीएम कितना होता है, सिक्सटी होता है, और ट्वेल्व फाइव ज़ा प्लस फिफ्टीन फोर ज़ा, यानी कि nine upon sixty, one upon five minus nine upon sixty, ये हो गया one upon five minus nine upon sixty. यहाँ भी एलसीएम लेंगे, सिक्सटी एलसीएम आएगा, और ट्वेल्व होता है फाइव ट्वेल्व जा, यानी कि यहाँ पर ट्वेल्व आएगा, माइनस सिक्सटी बन जा सिक्सटी, वन नाइन जा नाइन, तो यहाँ पर नाइन आ जाएगा। कितना आया यहाँ पर, थ्री अपॉन सिक्सटी, काट देंगे, थ्री बन जा थ्री ट्वेंटी जा, थ्री ट्वेंटी जा, आ गया कितना, one upon twenty. Then C can finish the job in, इसका क्या करना है हमको, इसका करना है रेसिप्रोकल, तो ट्वेंटी अपॉन वन यानी कि ट्वेंटी डेज, तो सी उसी काम को बीस दिन में ख़त्म कर पाएगा, ठीक है ना। इस क्वेश्चन में कह रहा है थ्री पाइप्स हैं ए बी सी, किसी एम्प्टी टैंक को फिफ्टीन आवर्स, टेन आवर्स और सिक्स आवर्स में भर रहे हैं, है ना। ए भर रहा है पंद्रह घंटे में, बी भर रहा है टेन आवर्स में और सी भर रहा है सिक्स आवर्स में। पूछा क्या है, how much time will the tank be filled in all the three taps work together. अगर तीनों पाइप एक साथ खोल दिए जाएं तो कितना time लगेगा टैंक भरने में। तो ए बी, ए का वन आवर work, बी का वन आवर work, सी का वन आवर work निकालेंगे, क्योंकि यहाँ पे आवर्स में work हो रहा है। फिर तीनों का वन आवर work निकालेंगे एंड then reciprocal कर देंगे, आंसर आ जाएगा। तो इस तरह से लिख लेंगे, pipe A one hour work कितना हो जाएगा, फिफ्टीन आवर्स है तो वन अपॉन फिफ्टीन हो जाएगा। पाइप बी के लिए कितना है, वन अपॉन टेन हो जाएगा। और पाइप सी के लिए कितना है, वन अपॉन सिक्स हो जाएगा। तीनों एक साथ Work करेंगे, तीनों को ऐड कर देंगे, one upon fifteen, one upon ten and then one upon six. LCM आएगा थर्टी, फिफ्टीन टू जा थर्टी, टेन थ्री जा थर्टी, सिक्स फाइव जा थर्टी। ये कितना हुआ, two three five five ten upon में थर्टी, जीरो सॉरी अपॉन में आएगा थर्टी, जीरो से जीरो कटा आया वन अपॉन थ्री। अब ये तीनों पाइप एक साथ काम कब ख़त्म करेंगे, इसका रेसिप्रोकल यानी कि थ्री आवर्स में। स्टेटमेंट लिख देंगे, all the three pipes can fill the tank in कितना, थ्री आवर्स। ठीक है, इस तरह से आंसर आएगा। अगला question, swimming pool can be filled by two pipes A and B in nine whole three upon five hours. Pipe A alone takes sixteen hours to fill the pool. How much time will the pool be filled by pipe B alone? तो यहाँ पर क्या है, ये दोनों का Work दे रखा है, दोनों के Work में से ए का वन आवर Work निकाल देंगे। पहले ए बी का वन आवर Work निकालेंगे, फिर ए का वन आवर Work निकालेंगे और बी के लिए दोनों के Work में से ए वाले का Work माइनस कर देंगे। तो इस तरह से लिख लेंगे पाइप ए बना A and B one hour work. तो सबसे पहले तो ये देखो, यहाँ पर nine whole three upon five दे रखा है, यानी इसको बदलेंगे किसमें, इम्प्रॉपर में। फाइव नाइन या फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव और three forty eight upon five, ये फोर्टी एट अपॉन फाइव आया इसका। और इसका जब भी वन आवर Work निकालते हैं तो क्या करते हैं, रेसिप्रोकल करते हैं, यानी टू अपॉन फोर्टी एट, ओ सॉरी ये फोर्टी एट अपॉन फाइव आया, तो इसका रेसिप्रोकल करेंगे तो फाइव अपॉन फोर्टी एट हो जाएगा वन आवर Work. कितना हो जाएगा, फाइव अपॉन फोर्टी एट। इसी तरह से ए के लिए काम खत्म करता है सिक्सटीन आवर्स में, वन आवर में कितना करेगा, वन अपॉन सिक्सटीन करेगा। पाइप बी का वन आवर Work यानी दोनों का ये है और ए का ये है, दोनों में से अगर ए का काम निकाल दिया जाए किसका काम बचेगा, बी का बचेगा, यानी कि फाइव अपॉन फोर्टी एट में से वन अपॉन सिक्सटीन माइनस करेंगे, एल सी एम फोर्टी एट या फाइव माइनस सिक्सटीन थ्री जा फोर्टी एट होता है, यानी कि टू अपॉन फोर्टी एट।
वन जा टू टू जा फोर, टू फोर जा एट, ये आया वन अपॉन ट्वेंटी फोर। यानी कि ये time कितना लगाएगा, वन अपॉन ट्वेंटी फोर का रेसिप्रोकल कितना होता है, twenty four hours. Twenty four hours में स्विमिंग पूल जो है वो फिल हो जाएगा। इस क्वेश्चन में कह रहा है कि पाइप ए और बी हैं, दो टंकी हैं ए और B, tap A tap B. Tap A तीन घंटे में किसी टैंक को भर पा रही है और टैप बी फाइव आवर्स में किसी टंकी को भर पा रही है, और सी है उसको seven whole one point two hours में खाली कर दे रही है। If all three taps are open the same time how many hours will the tank be full. अगर तीनों टंकी खोल दी जाए, यानी दोनों भर रही हैं और एक निकाल भी रही है, तो time कितने वाला, कितना लगने वाला है। जब हम तीनों को वन आवर work निकालेंगे तो उसमें से ए और बी तो भर रहा है तो दोनों को प्लस कर देंगे, और ये खाली कर रहा है यानी इसको हम लिखेंगे माइनस की फॉर्म में। कैसे, देख लो इसको, तो इस तरह से लिख लेंगे यहाँ पर tap A one hour work कितना हो जाएगा ये, तो टैप ए का one hour work one upon three हो जाएगा, टैप बी के लिए वन अपॉन फाइव हो जाएगा, है ना, और टैप सी के लिए कितना हो जाएगा, टू सेवन जा fourteen one fifteen, fifteen upon two यानी कि टू अपॉन फिफ्टीन हो जाएगा ये। ठीक है, ये खाली कर रहा है तो ये माइनस का रहेगा, ये खाली कर रहा है। तीनों का वन आवर work यानी कि क्या करना है, ये भर रहा है, ये भर रहा है और ये खाली कर रहा है तो यहाँ माइनस आ जाएगा टू अपॉन फिफ्टीन। एलसीएम ले लेंगे, आ, कितना आएगा, फिफ्टीन एलसीएम आ जाएगा, थ्री फाइव जा फिफ्टीन प्लस फाइव थ्री जा फिफ्टीन माइनस फिफ्टीन वन जा फिफ्टीन वन टू जा टू, ये कितना हुआ फाइव थ्री एट, एट में से टू गया सिक्स, सिक्स अपॉन फिफ्टीन आया। ठीक है, इसको आगे कर लेंगे, ये सिक्स अपॉन फिफ्टीन आया है, काटेंगे टू थ्री जा, थ्री टू जा सिक्स और थ्री फाइव जा फिफ्टीन, यानी कि ये आया टू अपॉन फाइव, यानी ए बी सी तीनों का वन आवर work जो है टू अपॉन फाइव है। तो यानी कि तीनों टैप्स जो हैं कितने time में इसको फिल करेंगे, तो टैप ए बी सी तीनों टैंक भरेंगे कितने में, अब इसका रेसिप्रोकल कर देंगे यानी कि फाइव अपॉइंट टू आवर्स में, या टू टू ज़ा फोर बचा वन अपॉन टू आवर्स में। ठीक है, लगभग ढाई घंटा लगने वाला है। तो इस तरह से ये एक्सरसाइज की जाएगी। आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। आपको वीडियो कैसा लगा हमें ज़रूर बताइएगा। Okay, thank you.